क्वेश्चन नंबर टू, ये तो हो गया हमारा। टू पे आ जाते हैं। 2012 में आया आपके एग्जाम में। और ये क्वेश्चन ना ऐसा सोचोगे सर ये आएगा नहीं आएगा, income tax के अंदर ऐसा कोई चैप्टर नहीं है जो छोड़ेंगे, सब पूछेंगे, वो सारे पूछेंगे। चलिए आइए, कहता है Manan Sethia is a citizen of India. अब सिटीजन ऑफ इंडिया जो कोई भी हो जाए तो इंडियन ओरिजिन तो है ही है भाई, और इंडियन ओरिजिन है, सिटीजन ऑफ इंडिया है, तो एक सौ बयासी दिन सिर्फ चेक होगा। समझ में आया? He is been employment with the Indian company since 2016 से इंडियन कंपनी में है। On September 2020 Manan left the India, सितंबर 2020 में चला गया, कहां पे? जर्मनी। और वैसे भी एम्प्लॉयमेंट वाला केस आ गया तो एम्प्लॉयमेंट वाला एक्सेप्शन केस का ही पार्ट है, जॉब के लिए बाहर जाओगे तो। फॉरेन कंपनी में गया ड्यूरिंग द प्रीवियस ईयर 21-22, तो कहता है भैया 21-22 का निकालना है, तो 21-22 में फिर से हम लिख लें क्योंकि यहाँ पे आपको डेट गिवन है, तो अब अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी, मार्च, मार्च तक ही रहेगा। अब क्या कहता है, सितंबर मनन लेफ्ट इंडिया, यानी सितंबर में छोड़ के गया, तो अप्रैल में तो पूरे 30 दिन था, यहां 31 दिन था, यहां 30 दिन था, यहां 31 दिन था, यहां 31 दिन था। सितंबर में कब छोड़ के गया वो? 1 सितंबर को, तो यहां एक दिन था, सितंबर को एक को छोड़ के गया ना, तो ये बोल रहा है कि इंडिया छोड़ के गया, इससे पहले इंडिया। अब इसके बाद सितंबर में, अक्टूबर में जीरो जीरो जीरो, क्योंकि वो वापस नहीं आया ना, वो तो बाहर ही है, है इंडियन सिटीजन ये। अब इसके लिए कौन सा कंडीशन होगा? सिर्फ बेसिक कंडीशन फर्स्ट। ये बातें भी आपको पता लग रहा है कि बेसिक कंडीशन वन है, क्यों ये पता चल रहा है? क्योंकि एम्प्लॉयमेंट पर्पस के लिए बाहर जा रहा है, इंडियन सिटीजन है, तो ये सब बातें लिखनी है आपको, तब नंबर मिलेंगे आपको। तो अगर टोटल देखें तो हो ही नहीं रहा भाई, ये कितने डेज हो रहे हैं? 150, तो भैया 154 हुआ तो हुआ ही नहीं। जब बेसिक ही कंडीशन नहीं कंप्लीट कर पाए तो एडिशनल तक तो हमें जाना ही नहीं चाहिए, समझे? अब भैया सिंपल सी बात है, ये हो गया NR, non resident, salary from Indian company, Indian company से हो रहा है तो सैलरी इसके लिए टैक्सेबल होगा, नॉन रेजिडेंट तीनों के लिए है तो इसके लिए भी हो जाएगा दो, दो साठ का।
Salary from foreign company, अब मान लो रिसीव भी वहीं हो रहा है, फॉरेन कंपनी से मिल रहा है लेकिन रिसीव भी, जब बोला नहीं रिसीव हो रहा है तो जो सैलरी फॉरेन कंपनी से है इसको नॉन टैक्सेबल कर देते हैं क्योंकि वहीं रिसीव हुआ। अगर ये रेजिडेंट आर ओ आर होता तो कर देते हैं। Interest on bank deposit India receive in January, bank में कराया इंटरेस्ट, तो भैया भारत के बैंक से ही पैसा कमा रहे हो ना, भारत के अंदर ही तो बैंक है, तो एक तीस, तो इसकी टोटल इनकम जो बन गई वो बन गई तीन लाख नब्बे हजार। और इसको थोड़ा सिस्टमेटिक तरीके से लिखेंगे कैसे, computation of total income of mister Manan Sethia for assessment year 2021-22, और प्रॉपर कॉलम बना के लिखना है। ये होगा इसका सेकंड आंसर, फर्स्ट आंसर होगा इसका residential status जो कि हमने बनाया है। तो आइए इसको देखते हैं। तो मैंने इसलिए पीडीएफ ये डाल दिया ताकि आप इसको लिख के एक बार देख लें और समझ लें। देखिए क्या कहता है, कहता है Manan Sethia stay in India 2021, वो इसने डेज नहीं बताया, थोड़ा सा आंसर में चेंज कर दिया। पहले वाले में क्या था बता दिया, मैं ये भी बोल सकता स्टे इन इंडिया 21-22 जो कि था 154 डेज ही रुका है ये, बस मैं ये लिख देता। दैट इज अप्रैल में 30, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर में एक दिन 154 आपने भी बताया। He stay in India during the previous year less than 182 days, exception case, he therefore non resident. मुझे आंसर में अभी थोड़ा बहुत कमी लग रही है क्योंकि उस टाइम पे ये कम नंबर में आया होगा, इसलिए मैंने एक्सेप्शन केस लिख के छोड़ दिया होगा लिखते टाइम पे। अगर ये आता है 12 नंबर में तो एक्सेप्शन केस को एक्सप्लेन करना है कि if any Indian citizen go outside India for the purpose of employment then only applicable basic condition 1, इसके ऊपर बेसिक कंडीशन 1 लगेगा। ये थोड़ी सी बात और एक्सप्लेन करनी चाहिए। अब कंप्यूटेशन ऑफ टोटल इनकम, इसमें भी कमी है। क्या कमी है बताओ, इसमें क्या कमी है? कंप्यूटेशन ऑफ टोटल इनकम लिखा है, असेसमेंट ईयर नहीं लिखा किस साल का है। उसके बाद ये तो सिंपल ही है और मैंने इनकम निकाल के बता ही दिया 390 और ये हो गया। अब मान लो ये आपके 18 नंबर का क्वेश्चन आ जाए, देन आपको ये भी एक्सप्लेन करना पड़ेगा क्यों नहीं लिया इसको टैक्सेबल। हाँ नहीं लिया तो वो तो क्लियर है, क्यों नहीं लिया वो बताना है, जो चीज छोड़ रहे हो क्यों नहीं लिया, तो आपको एक्सप्लेन करना पड़ेगा कि वी अज्यूम दैट कि ये फॉरेन इनकम है, foreign income not taxable for non resident, वो सारी चीजें बताना पड़ेगा आपको। यानी income tax में लिखने के लिए आपके पास इतना सारा होता है ना, और सही तरीके से आप और वहां एक्यूरेट लिखना है, ये नहीं क्या जैसे कि हम थ्योरी में कुछ भी लिख के आ जाते हैं, क्योंकि income tax चल रहा है हमारे रूल के ऊपर और रूल में जो बातें लिखी हैं वही एक्सप्लेन करना है। हाँ लैंग्वेज एकदम लॉ वाले नहीं होने चाहिए, लैंग्वेज एकदम बिल्कुल सोचो किताब वाले एकदम प्रॉपरली दे नहीं, अपनी भाषा में भी सिंपल आप लिख सकते हो, और वेदर हिंदी और इंग्लिश दोनों ही एप्लीकेबल होते हैं दिल्ली यूनिवर्सिटी के एग्जाम में, तो, तो अपनी लैंग्वेज में लिख सकते हो।
चलिए अब क्वेश्चन नंबर थ्री, जो सिंपल सिंपल से क्वेश्चन है यहीं पे देख सकते हो आप। Royalty income earn receive in UK, royalty income earn and receive in UK, तो अर्न कहाँ किया नहीं बताया, तो मान लो यूके में किया होगा, तो किसके लिए टैक्सेबल बताइए, किसके लिए टैक्सेबल? सर जो होमवर्क दिए थे टेन ईयर वाले, ठीक, अरे बच्चों के इतने सारे डाउट आ गए, ठीक है। थर्ड में बताया गया, बोला आप समझ लो आर ओ आर हो, एन ओ आर हो या एन आर हो, कोई भी हो, तीनों के लिए बताओ। तो जो तीन लाइन खींचते हैं वैसे बताना है, तो ये किसके लिए टैक्सेबल, सिर्फ एक के लिए। Income from business Bangladesh receive in India but control from India, मैं कंट्रोल इंडिया से हो रहा है तो किसके लिए, दो के लिए टैक्सेबल हो जाएगा, ठीक है। Income receive outside India, business connection in India, business कहाँ है, इंडिया में है, तीनों के लिए। Salary receive in India, receive हो गया इंडिया में तो तीनों के लिए। Income from agriculture in Nepal, तो रिसीव भी वहीं हो रहा है तो एक के लिए। पास अनटैक्स फॉरेन इनकम तो किसी के लिए नहीं लगेगा, जैसे कि हमने देखा हुआ है इसको। तो आप यहाँ पे देखेंगे तो इस तरीके से ये इनकम कैलकुलेट करना है। बस कुछ नोट दे दिए, जैसे कि past foreign untaxed income पचास हजार has been not included in the gross total income because of not income of the previous year दो हज़ार इक्कीस, बीस और इक्कीस की इनकम नहीं है, उससे पहले की कभी इनकम रही होगी। क्वेश्चन नंबर चार देखिए, क्वेश्चन नंबर चार वहाँ लिख लेते हैं तो ज़्यादा दिखता है, यहाँ पे विजुअल ना थोड़ा कम रहता है। अब बताइएगा फिर चेक करेंगे, ठीक है। अरे अभी हम सिर्फ इंडिविजुअल सीख रहे हैं, अगली क्लास के अंदर एग्जाम में वैसे इंडिविजुअल ही आता है, हम एच यू एफ और कंपनी और बाकी के भी सीख लेंगे। अब कहता है एक्स क्या है, नॉन रेजिडेंट इंडिया, तो भैया सिर्फ एनआर के लिए बताना है। अब कहता है royalty receive by him outside India from government of India, तो टैक्सेबल होगा एनआर के लिए। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से रॉयल्टी मिल रहा है तो भारत से ही मिल रहा है ना, तो तीनों के लिए होगा तो एनआर भी आ जाएगा। तो पॉइंट नंबर वन इसके लिए टैक्सेबल हो जाएगा, that is thirty four thousand.
Technical fee receive from A limited an Indian company in Germany from advice given by him in respect of project situated in Iran. अब देखो क्वेश्चन कितना घुमा रहा है ये। कहता है कि technical fee service, technical fee service मतलब मान लो कंप्यूटर कंप्यूटर खराब वराब हो गया, आपने कई बार ऐसा होता है ना कंप्यूटर वगैरह सॉफ्टवेयर खराब हो गया तो आप एनी डेस्क पे लेके या टीम व्यूअर पे लेके या गूगल मीट पे लेके ठीक कर देते हो, उसके भी पैसे चार्ज होते हैं बाहर से। तो कहता है मैंने एक टेक्निकल फीस दिया फ्रॉम ए लिमिटेड। अब कहता है एन इंडियन कंपनी, ये इंडिया की कंपनी है और ये है कहाँ, इंडिया में है, और मैंने टेक्निकल फी रिसीव कहाँ किया, जर्मनी में रिसीव किया। रिसीव कहाँ किया, जर्मनी में। यानी हो सकता है कि मैं जब इंडिया से सर्विस दे के गया हूँ और मैं जर्मनी घूमने गया तो वहाँ पे मेरे पैसे आए, और जिस जो मैंने सर्विस दिया था वो सर्विस मैंने ईरान को दिया था। यानी मैं मान लो इंडिया में बैठा हूँ और मैंने ईरान में सर्विस दे दी एक, उसने कोई था कंप्यूटर मैंने ठीक कर दिया और मैं इंडिया से बाहर चले गया घूमने, और मैं घूमने गया और जर्मनी में पैसे रिसीव हुए इसके मुझे। तो आपको यहाँ देखना होगा कि भैया सोर्स कहाँ से है, तो आपका यहाँ पे सोर्स कहाँ से है, इंडियन कंपनी तो है। तो जब ये इंडियन कंपनी है तो टैक्सेबल कौन देगा, जब इंडिया में ही है तो तीनों ही देंगे, तो तीनों के लिए ये टैक्सेबल हो जाएगा। Income from business in India, अब तो बात ही खत्म हो गई, रिसीव आउटसाइड इंडिया, तो ये भी तीनों के लिए क्या हो जाएगा हमारा, टैक्सेबल हो जाएगा। हाँ, यहाँ पे एक पॉइंट और आ सकता है अजम्पशन, अगर आप ये मानते हो कि ये इंडियन कंपनी है लेकिन सिचुएटेड इन जर्मनी है, सिचुएटेड कहाँ है, तो इंडियन कंपनी है सिचुएटेड जर्मनी में है, जर्मनी से हमने सर्विस, जैसे मान लो एसबीआई है, एसबीआई कहाँ है, जर्मनी में है, और जर्मनी से मैंने ईरान में पैसे भेजे हैं एसबीआई वालों ने, तो पैसे तो उधर ही हो रहे हैं, तो कंट्रोल बस इंडिया से हो रहा है, तो ऐसे सिचुएशन में दो पे टैक्स होगा, एनआर पे नहीं होगा। यहाँ पे एजम्पशन क्या ले रहे हैं, वो इंडिया में बैठ के ही सर्विस दे रहा है। अगर ऐसे क्वेश्चन में जैसे ये डाउटेबल है तो आपको नोट देना पड़ेगा, ठीक है ना, तो आपको क्या देना पड़ेगा, नोट। तो यहाँ पे देखो technical service government accrued outside India, इसने क्या माना कि एक्रूड यानी कमाया कहाँ गया, भारत के बाहर ही, एंड रिसीव भी कहाँ हुआ, भारत के बाहर। ये मान लिया गया नॉट चार्जेबल टू टैक्स, ये लिख दिया इसने कि हम ये मान रहे हैं। अगर आप मान लेते हो एक्रू इंडिया में ही हुआ है तो फिर तीनों पे लग जाएगा, समझे बात आप। चलिए अब सैलरी रिसीव इन ईरान, तो कमाया कहाँ, वहीं पे, तो एक के लिए। Dividend receive from Indian company, Indian company से तीनों के लिए। इंटरेस्ट बैंक डिपॉजिट इंडिया तीनों के लिए। Income from house property in Iran सिर्फ एक के लिए। अब कई बार ऐसा होता है sir income receive house property in Iran से है तो पैसे तो बताया ही नहीं कहाँ रिसीव हुए हैं, तो ऐसे हम ऐसे सिचुएशन में जब बताया नहीं जाए ना कि पैसे कहाँ रिसीव हुए और फॉरेन की बात कर रहा हो, तो आप ये मानना रिसीव भी वहीं हुए हैं। और जब कभी पैसे बाहर ही कमाए जाए और रिसीव भी बाहर हुए तो ऐसे इनकम को क्या बोलते हैं, फॉरेन इनकम। और ये सिर्फ आर ओ आर के लिए टैक्सेबल होता है, बाकी किसी के लिए नहीं होगा। अरे सेकंड पॉइंट, <clears throat> कोई बड़ा क्वेश्चन दिख नहीं रहा मेरे को जो कि खत्म ही हो गया ये। चलो ये तो बता दिया। चलो क्वेश्चन सिक्स देखते हैं। देखिए, from the following income earn by Z during the financial year इक्कीस, बीस और इक्कीस। आप एक बार याद रखिएगा फाइनेंशियल ईयर और प्रीवियस ईयर एक ही होता है, जिस साल पैसे कमाया गया और प्रीवियस ईयर दोनों क्या है, एक ही है। आगे कहता है determine the his total income assessment year, total income बताइए और इसका residential status क्या है, नोन, यानी बोला गया ये एनओआर है, तब आप बताइए इसका total income. Profit from business in Delhi manage from London, यानी बिजनेस कहाँ है, दिल्ली में, और मैनेज कहाँ से हो रहा है, तो बताओ कौन टैक्स देगा, क्योंकि भारत की जमीन पे पैसा ही कमा रहे हो तो तीनों देगा, तो आर ओ आर भी टैक्सेबल हो जाएगा, दैट इज पांच lakh. Pension service rendered in India but receive London, अब भाई भारत से ही पेंशन जा रहा है, कमाया भारत से, तो तीनों के लिए तो एनओआर भी आ ही जाएगा। Income from property situated London receive there, अब बताओ एक फॉरेन इनकम हो गया ना ये, तो आर ओ आर देगा तो एनओआर एनआर नहीं देगा तीसरे पे। Income from agriculture land in Nepal receive there and later brought into India, अब लेटर ब्रॉट इनटू इंडिया तो रेमिटेंस हो जाता है ना, बताया था ना बाद में रिसीव करके फिर इंडिया में लाए रेमिटेंस, तो एक के लिए होता है रेमिटेंस में, तो इसके लिए भी टैक्सेबल नहीं होगा। Income from business in Paris which control from India चार लाख, तो ये होगा दो के लिए जिसमें से एनओआर भी आ जाएगा, तो ये चार लाख। तो ये क्या हो गई हमारी इसकी टैक्सेबल इनकम। सिंपल सी बात बतानी थी आपको, इसमें कोई ज्यादा था नहीं, तो ये रहा आपके सामने टैक्सेबल इनकम जो हमारा निकल के आ गया। क्लियर है?
अब ये लास्ट क्वेश्चन है, इसी में पढ़ लेते हैं। Salary receive from India, receive in India किसके लिए? तीनों के लिए। Income from profession India but receive in Germany, India में है लेकिन रिसीव कहाँ हो रहा है? जर्मनी, तीनों के लिए। Property income Uganda out of which दो चालीस रेमिटेड टू इंडिया, तो सिर्फ एक के लिए, सिर्फ किसके लिए? लेकिन सर यहाँ पे दो चालीस वहाँ पाँच, तो एक के लिए कितना? पूरे पाँच, क्योंकि पूरे पाँच लाख मान लो युगांडा में रिसीव हो गए, उसमें से दो चालीस यहाँ लिया है तो दो चालीस रेमिटेंस हो गया, बाकी दो साठ रेमिटेंस हुआ नहीं, तो दो साठ रेमिटेंस नहीं हुआ, अगर आपका स्टेटस आर ओ आर है तब तो देना ही है, और रेमिटेंस के केस में भी किसको देना है? आर ओ आर, तो अल्टीमेटली पाँच लाख ही हो गया ना आर ओ आर के लिए, ग्यारह लाख बता भी दिया। Profit earn from business in Bangalore, Bangalore Bharat में ही है भाई, तो तीनों के लिए ये रह गया ना, प्रॉफिट अर्न बिजनेस बैंगलोर यही है। Agriculture income Poland, Poland Bharat में तो है नहीं, वहीं रिसीव हो रहा है, तो एक के लिए R O R. Profit from business carried in Nepal out control India, किसके लिए? दो के लिए। देखो सिंपल सिंपल से क्वेश्चन है और सिंपल सिंपल आंसर है, बस इतना आपको करना था इस वाले में। तो आपने इंडिविजुअल वाले तो देख लिए कि कैसे कैसे किए जाएँगे, और इसके टेन ईयर वाले भी आपके क्वेश्चंस हमने देख लिए। अब आ जाते हैं, चलो कोई क्वेश्चन अब बताओ, कोई क्वेश्चन फिर भी और मुझे लगता है रह गया है। अगर देखा जाए ना तो किताब के एग्जाम में आने वाली सारी चीजों को हम कंप्लीट कर चुके हैं चैप्टर नंबर टू में, बट हाँ अभी भी कुछ residential status कई बार एच यू एफ का पूछ लिया जाता है, कई बार पूछ लिया जाता है, मतलब बहुत कम। और फॉरेन इनकम का तो, अ, कंपनी का तो बहुत रेयर आया ही नहीं है, तो मैं फिर भी आपको बता दूँगा इसका residential status क्या होता है, वो एक घंटे की क्लास में पूरा क्लियर हो जाएगा। लेकिन हाँ उसके लिए ये आना जरूरी है, जितने नए बच्चे हैं उनको समझ में नहीं आएगा, अगला चैप्टर नए वाले बच्चों को समझ में आ जाएगा क्योंकि वो पीछे से लिंक नहीं है। चलिए बताइए, ये हो गया था ना? हाँ ये तो सॉल्यूशन ही था, ये हो गया, इसमें से कोई पॉइंट डाउट में हो? ये तीन क्वेश्चन है, आप ऐसा मत सोचिएगा एक ही है, एक क्वेश्चन ये है, एक क्वेश्चन ये है, और ये सॉल्यूशन है शायद, है ना? ये ए का सॉल्यूशन है मेरे ख्याल, क्या total income R is foreign income, हाँ ये ए का सॉल्यूशन है भाई, और ये बी का सॉल्यूशन है। क्वेश्चन तो आपका इतना ही है, कहता है टैक्सेबल इनकम इन इंडिया निकालिए, इनकम प्रोफेशन सिंगापुर से है और other income earn in Singapore, R is liable to pay tax in Singapore, और आर सिंगापुर में दे भी रहा है, तो इंडिया से तो 8 लाख ही कमा रहा है, जबकि बोला क्या गया है कितना कमाना है उसको 15 लाख। तो total income R other than income foreign source 18 lakh, 18 कैसे हो गया भाई, income from profession in Singapore 18 lakh रुपए from the profession which setup in India. अब यहाँ पे अजम्पशन ले लिया कि ये प्रोफेशन कहाँ पे है, अगर वहीं पे सेटअप है तो नहीं होगा। तो ये सिंपल सा एक बार थ्योरी ये देख लीजिएगा, डीम्ड रेजिडेंट के अकॉर्डिंग इसको टैक्सेबल कर दिया। इसमें कहता है what will be your answer, R is visit India 115 दिन, तो डीम्ड रेजिडेंट है तो भैया टैक्स देना पड़ेगा, नहीं है तो नहीं है। ये एच यू एफ का आ गया। पहला पॉइंट रिसीव इन इंडिया तीनों के लिए, property receive Iran in India तीनों के लिए, income from property Sri Lanka deposit in bank there एक के लिए, profit business establish in Sri Lanka deposit there bank business, लेकिन जिसमें से 2 लाख रुपए, 2 लाख सम में से कहता है कि आउट ऑफ 2 लाख में से 1 लाख रेमिटेड टू इंडिया, तो आपका 3 लाख दो, दो लाख रुपए है, ये सिर्फ और आर ओ आर के लिए टैक्सेबल होगा, बाकी लिए नहीं होगा। Income profession India but receive in England, तो भैया ये तीनों के लिए हो जाएगा। Profit earn business in Kanpur, Kanpur Bharat में ही है, तीनों के लिए हो जाएगा। Income from agriculture England, it is the all spend education of the children in London. भाई इंग्लैंड में पैसे एग्रीकल्चर से कमाया और सारा का सारा खर्चा कहाँ कर दिया, चिल्ड्रन में, तब भी ये किसके लिए टैक्सेबल हो जाएगा, आर ओ आर के लिए तो टैक्सेबल होगा ही होगा। From the above particular asset and taxable income, जब रेजिडेंट हो, नॉन रेजिडेंट हो और आपका नॉन ऑर्डिनरी रेजिडेंट हो। इन सभी के छोटे छोटे आपको आंसर गिवन है, तो मैं सोच रहा हूँ क्या कराऊं इसमें, मैं आपको आंसर भी गिवन ही है। मेरे हिसाब से और थोड़े से क्वेश्चन 10 ईयर के मैं डाल दूँगा प्रैक्टिस के लिए। ये सारे क्वेश्चंस थे जो 10 ईयर के थे वो bcom प्रोग्राम के थे, ऑनर्स के नहीं थे क्योंकि थोड़े हल्के थे, तो ऑनर्स वाले भी मैं क्वेश्चन कल डाल दूँगा।